नमस्कार जी, स्वागत है आपका हमारे चैनल Kasishladiestailorrohtakharyana में। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाऊंगा कि हैवी साइज़ का pant palazo की कटिंग करते हैं। बहुत ज़्यादा हैवी साइज़ है लेडीज़ का, pant palazo डालने में वो शर्म करते हैं और pant palazo की फिटिंग नहीं आती और pant palazo बीच में से खिंच जाता है, तो उसकी कटिंग कैसे करें। तो आपने क्या करना है, लाइनिंग को दो तय में बिछा लेना, ओपन वाली साइड अपनी साइड के ऊपर रख लेनी है और क्लोज वाली साइड दूसरी वाली साइड के ऊपर रख देनी है। अब आपने तीन इंच का मार्जिन का निशान लगाना है, जिससे हमने नीचे फट्टा मोड़ना है। और आपकी लंबाई जितनी भी है, उनतालीस इंच की लंबाई है तो आपने एक इंच का कम लेना है, तो अठतीस इंच की लंबाई का नाप आपने ले लेना है। सैंतीस इंच का है तो एक इंच कम छत्तीस इंच ले लेता है, पैंतीस इंच का है तो एक इंच कम आपने चौंतीस इंच का ले लेना है और स्केल फट्टी से आपने सीधा निशान लगा देना है। नेक्स्ट आपने इसके आसन का निशान लगाना है। तो मान लीजिए इसका आसन जो है ना, हमने रखना है साढ़े बारह इंच का, हैवी साइज़ के ऊपर साढ़े बारह इंच का रख लीजिएगा और कम साइज़ हो तो आप बारह इंच का या पौने बारह इंच का या साढ़े ग्यारह इंच का रख लीजिएगा। अब जो आसन है और जो हमारा मार्जिन का निशान है नीचे वाला, उस निशान से बिल्कुल सेंटर में निशान लगा दीजिएगा और तीन इंच ऊपर रख दीजिएगा। मान लीजिए सेंटर आ रहा है इसका बाईस इंच का, तो तीन इंच ऊपर कर दीजिएगा, ग्यारह और तीन चौदह इंच। अब आपने हिप्स का चौथा हिस्सा रखना है। मान लीजिए इसकी हिप्स है अड़तालीस इंच की, तो चौथा हिस्सा आएगा हमारा बारह इंच का और डेढ़ इंच का आपने आगे मार्जिन का निशान लगाया, बारह और डेढ़ साढ़े तेरह, और साढ़े तेरह इंच का ही आपने यहाँ पर निशान लगा लेना है और डेढ़ इंच का और एक्स्ट्रा निशान लगा देना है सिर्फ नीचे वाली साइड पे। तो ये हमारा निशान जो है ये साढ़े तेरह इंच का और डेढ़ इंच का आपका देख रहा होगा, आगे मैंने मार्किंग कर दी है। अब आपने इसका टोटल ले लेना है। मान लीजिए ये आ गया साढ़े तेरह इंच का, तो पौने सात इंच का आपने सेंटर का निशान लगाना है इसका, और जितनी इसकी नीज़ है उसके अंदर आपने दो इंच की लूजिंग डाल देनी है। उन्नीस इंच की नीज़ है इसकी, तो सवा पाँच इंच का आपने एक साइड पर रखना है और सवा पाँच इंच का आपने दूसरी साइड के ऊपर रखना है। ये हमारा सेंटर बन गया। नीचे से मोरी हमने साढ़े तीन और साढ़े तीन सात इंच की रख लेनी है। वो कैसे रखनी है आपने, सेंटर बनाना है साढ़े तेरह इंच का, उसके बाद में साढ़े तीन इंच इधर और साढ़े तीन इंच इधर। ये देखिएगा मैं आपको सिखा देता हूँ। अब आपने ये देखिएगा शेपर फट्टी से आपने नीस मिला देनी है और ये आपने मोरी का निशान के ऊपर मिला देना है शेपर फट्टी से, और अच्छे से आपने इसकी शेप बना लेनी है। इस साइड से भी शेपर फट्टी को ऐसे घुमाना है और सात इंच की मोरी गोडा और हिप्स तक मिलाना है आपने, जो आपने आसन है निशान आपने वहीं तक मिलाना है, और एक इंच का आपने नीचे भी कर देना ताकि हमारा जो पेट वाला हिस्सा है वो हमारा नीचे होता है पेट से, तो हमारी जो पैंट है वो बीच में से कभी भी उठेगी नहीं है निशान लगाने से।
अब जो अपनी वाली साइड है, यहाँ पर आपने बिल्कुल भी मार्जिन नहीं देना, इसी निशान के ऊपर ऊपर कट कर देना है। सिर्फ दो पल्लों को उठाना है आपने और दो पल्लों को उठा के आपने फ्रंट फ्रंट की कटिंग करनी है। जैसे ही आपकी फ्रंट की कटिंग होती है, यहाँ से आपने आसन के ऊपर कटिंग करनी है और हल्की सी गोलाई देनी है और इसी मार्किंग के ऊपर ऊपर आपने फ्रंट की कटिंग कर लेनी है। सेंटून के कपड़े के ऊपर डबल अस्तर का हैवी साइज़ का pant palazo की कटिंग करना सिखा रहा हूँ मैं आपको। और सेंटून के कपड़े के ऊपर कोशिश कीजिएगा कि आप लाइनिंग ज़रूर लगा लीजिएगा, जिससे आपकी pant palazo की लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। अब ये बैक है, इसके ऊपर आप अच्छे से प्रेस लगा लीजिएगा, आपके पास में बैक का मार्जिन भी बच जाएगा। अब आपने क्या करना है, स्केल लेना है और एक निशान लगाना है एक इंच का ऊपर, जो हमारा आसन वाली जगह वहीं से एक इंच का ऊपर आना चाहिए। जहाँ पर आपका दूसरा वाला पॉइंट है वहाँ पर आपने बिल्कुल भी इसका मार्जिन को नहीं बढ़ाना और डेढ़ इंच का आपने आगे मार्जिन का निशान लगा लेना है। अब आपने क्या करना है, जितनी आपकी शेपर फट्टी है, ये डेढ़ इंच का मार्जिन है, इसको आपने बैक के अंदर बैक आपने बढ़ा कर काटनी है। बैक आपने फालतू काटनी है इसकी डेढ़ डेढ़ इंच की। अब ये देखिएगा हमारा नीचे वाला जो इस साइड वाला पार्ट है, जो जहाँ से मैं कटिंग कर रहा हूँ, यहाँ से बिल्कुल भी मार्जिन नहीं लिया और आसन वाली साइड से मैंने इसका एक इंच का फालतू मार्जिन ले लिया। आसन वाली साइड से हमने मार्जिन का निशान ले लिया डेढ़ इंच एक्स्ट्रा, और ये नीज वाली साइड पे भी जाएगा और ये हमारा मोरी तक जाएगा। अभी हमारा अस्तर कटिंग हो चुका है। अब हमने काटना है इसको सेंटून के ऊपर रख के। तो सेंटून को आपने सिंगल दो, दो तय के अंदर बिछाना है, अच्छे से इसको रख के इसको बढ़िया से प्रेस लगाकर प्रेस जमा कर इसको प्रॉपर इसको बिठा लीजिएगा और लाइनिंग का पीस लीजिएगा, सिर्फ फ्रंट उठाइएगा और फ्रंट को आपने संटून के कपड़े के ऊपर रखना है, अच्छे से बिछा लेना है, प्रेस लगाकर आप बिल्कुल अच्छे से रख लीजिएगा। और उसके बाद में आपने बिल्कुल इसके बराबर बराबर से संटून के कपड़े को कट कर देना है। बिल्कुल भी मार्जिन नहीं रखिएगा आप इसके अंदर, कोई एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं रखना बाद में, बल्कि आप कच्चा करेंगे तो हल्का फुल्का एक्स्ट्रा कपड़ा फिर भी निकल आएगा, उसको आपने जब कच्चा करेंगे तो निकल जाएगा। तो ये हमारे फ्रंट की कटिंग हो चुकी है। इसके बाद हम बैक की कटिंग करेंगे। इतने आप एक अच्छा सा कमेंट्स करके बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अभी हमने एक्स्ट्रा पीस जो बचा हुआ है हमारा बैक का काटना है, हमने पल्ला जो हमने एक्स्ट्रा बड़ा काटा था, इसको भी अच्छे से आपने बिछा लेना है, बैक का पीस लेना है और बैक के पीस को ऐसे ही सेंटून के ऊपर रखना है और सेंटून के ऊपर आपने रख के अच्छे से इसको बिछा लीजिएगा। ना सेंटून का कपड़ा खींचे, ना ऊपर से लाइनिंग का कपड़ा भी खींचे और इसको भी बराबर बराबर रख कर बिल्कुल कटिंग कर लीजिएगा। ऊपर से भी बिल्कुल इसके बराबर में ही कटिंग करनी है और आसन वाली साइड से भी इसके बराबर में ही कटिंग करनी है और नीच तक आपने बराबर कटिंग कर देनी है। ये हमारे फ्रंट और बैक दोनों की कटिंग हो गई है। अब अपने फ्रंट के ऊपर बैक के ऊपर फ्रंट रख के देखना है कि आपको पजामे की लुक देखिए कितनी प्यारी सी आई है। हैवी साइज़ का हमारा पैंट प्लाजो कट किया है। Bye bye.